Hello friends, welcome back to my channel. मेरा चैनल पसंद आए लाइक करें, शेयर करें एंड subscribe करें। तो देखिए आज मैं अपनी वीडियो शुरू कर रही थी सब्ज़ी से। तो मैं यहाँ सब्ज़ी ख़रीद रही थी, हालांकि हमारे तो वो सुबह ही हो जाता है सब्ज़ी वगैरह, और कुछ दाल भी बना ली थी, लेकिन ये कल के लिए मैंने ख़रीद ली। तोरई आई थी और ताज़ी तोरई थी अच्छी। और हमारे यहाँ पर इस तरह से टोपलों में ही सब्जियाँ लेकर के आया करते बेचने आसपास के गाँव से, तो काफ़ी ताज़ी और अच्छी सब्जियाँ मिल जाती है और रीज़नेबल भी रहती है। साथ में धनिया मिर्ची ये भी दे जाते हैं और काफ़ी इनका भी सही रहता है और हमको भी ताज़ी सब्जियाँ मिल जाती है। तो देख आज बना हमारे खाने में मूंग की दाल और सब्ज़ी, टिंडोरी की सब्ज़ी बनाई है, चपाती, प्याज और छाछ। बस इस तरह का सिंपल ही खाना बनता है रोज़ ही। और मैं उसके बाद मैं आई थी ऑयल ख़रीदने के लिए यहाँ होलसेल की जो शॉप है वहाँ पर। तो यहाँ काफ़ी अच्छे सब चीज़ें मिल जाती है। और मम्मी ने देखिए यहाँ पर मेरी जो ओढ़नी को मैंने खोल लिया था ना, किनारी खोल ली थी, उसे लगा रहे थे। और इधर हर्षित भी स्कूल से आ गया है, देखिए बता रहा है आज इनकी क्या वोटिंग थी स्कूल में। तो बस अपने जो निशान लगाते हैं ना वोटिंग के बाद, वही बता रहा था अंगुली पे कि देखिए मैंने भी वोट डाल लिया, मैं अट्ठारह साल का हो गया, इस तरह से वो बात कर रहा था। और बाहर मौसम आज ऐसा ही है, सुबह से ही आ, कुछ रिमझिम बारिश भी चल रही है, फिर बंद हो रही है, काले बादल हो रखे, पूरा दिन इसी तरह का मौसम रहा है आज। और शाम को मैंने कुछ सब्जियां और धनिया प्याज ये सब कट करना था, वो कर लिया, क्योंकि आज मुझे कुछ बनाना भी है। और देखिए मैंने यहाँ दो तरह से प्याज को काटा था, एक बारीक प्याज कट कर लिए थे और कुछ बड़े-बड़े भी रखे थे। तो ये बारीक तो मुझे अप्पे बनाने हैं और जो बड़े वाले हैं उनसे मुझे pakode बनाने हैं। तो इन सब की रेसिपी मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पर डाली हुई है, आप चेक कर सकते हैं। और ये सब कट हो गया, उसके बाद में मैंने अप्पे मेकर को चढ़ा दिया है। इसमें मैंने एक बार इसको थोड़ा धो लिया है तो उसमें पानी सा लगा हुआ है, तो बस एक से दो मिनट रखेंगे पानी सूख जाएगा। उसके बाद मैं ऑयल डाल लूँगी। आप चाहे तो इस पर सिर्फ इस तरह से ऑयल को लगा भी सकते हैं, लेकिन मैं इसमें थोड़ा डालकर ही गर्म कर लिया करती हूँ। तो बस ये थोड़ा गर्म हो जाएगा, उसके बाद में जो हमने बैटर बना के रखा है उसे इसमें थोड़ा-थोड़ा चम्मच के मदद से सब रख लेंगे और कुछ देर इसे ढककर पकाएंगे, उसके बाद में पलटेंगे। तो बैटर में क्या डालना वो मैं आपको बता देती हूँ। ऑलरेडी वैसे तो है, पर फिर भी मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए सूजी लिया है, सूजी में दही डालना है, नमक और थोड़ा सा मीठा सोडा भी डालना है, तड़का लगाना है प्याज का, राई, हींग ये सभी डाल करके। और इसमें हरी मिर्च थोड़ी बारीक करके भी डाल सकते हैं या कूट कर भी डाल सकते हैं। इस तरह से आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मिर्च तो ऐड कर सकते हैं, नमक वगैरह। और उसके बाद में अच्छे से मिक्स करके पाँच से दस मिनट रख लें और इस तरह से चम्मच से यहाँ पर रखें इस मेकर में। और अब मेकर में रखने के बाद में इसे ढक करके अच्छे से पकाना है। और बिल्कुल डीम आंच पर पकाती हूँ मैं तो, आप चाहे तो थोड़ी मीडियम आंच पर भी पका सकते हैं। तो बस इस तरह से इसे पकाना है ढक्कन लगाने के बाद में, उसके बाद में आप पलट लें और चटनी या सॉस किसी के भी साथ में खाएँ, बहुत टेस्टी लगते हैं। तो इस तरह से आप जल्दी में नाश्ते में भी बना सकते हैं, डिनर में भी बना सकते हैं। तो हम तो बस नाइट में ही बना करके खा रहे थे। तो देखिए ढक्कन लगा करके पका लेंगे। और जब पक गए हैं एक तरफ से तो देखिए मैंने पलट लिया। बस जब अच्छे से पक जाते हैं ना तो देखिए आप इस तरह से करेंगे ना तो तुरंत ही निकल जाते और गुम जाएंगे। देखिए इस तरह से, ये देखिए। तो बस ये पलट लिए हैं और उस पर थोड़ा सा ऑयल और दे करके पाँच से दस मिनट और पका लिया। और साथ ही मैं पकोड़े बना रही थी तो देखिए पकोड़े भी हो गए हैं। मैं आपको दिखाती हूँ, एकदम सॉफ्ट और गर्मा गर्म बने हुए हैं। ये देखिए जैसा हम होटल पे खाते हैं ना, बस वैसा वाला पकौड़ा भी बन गया है। और ये देखिए दुकान पे जो खाते हैं वैसे वाले अप्पे भी बन गए, काफ़ी टेस्टी और एकदम सॉफ्ट से। ये थोड़ा आपस में चिपक रहे थे इस वजह से इस तरह से हुए, बाकी पलटने में भी कोई दिक्कत नहीं आती है। देखिए सारे के सारे इस तरह से पलट जाते हैं, काफ़ी टेस्टी बनते हैं। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये भी बताइएगा जो पहले जो मैंने अपलोड किया था इडली मेकर में बना करके वो ज़्यादा टेस्टी लगा आपको या ये वाला, तो अपना बताइएगा कि कौन सा तरीका आपको पसंद आया। और सो ये टेस्टी सा डिनर हो गया हमारा आज। उसके बाद हमने कुछ और नहीं बनाया था, सुबह मम्मी निकल रहे थे। So thank.